Hi everyone, जैसा कि चैनल नेम है Education and Cuisine, तो आज जो है वो कुजीन वाला डे है। आज हम लोग एक कुकिंग video देखने वाले हैं। तो, तो आज मैं आपके लिए बचे हुए चावल की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ। जो इंग्रेडिएंट इसमें यूज किया गया है तो ये हेल्दी भी बहुत है और आप इसके लिए बचे हुए चावल का इंतज़ार भी नहीं करेंगे, आप ताज़े चावल से ही इसको बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी आपको मैं बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर leftover rice है वो ले लिया है, और अगर आपके पास सब्जी बच गई हो या फिर अगर दाल बच गया हो तो उसको भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर लहसुन, अदरक और मिर्च ले लिया है, इसको भी साथ में ग्राइंड कर देंगे। और जो हमारे पास चावल है वो, और जो सब्जी बच गई है तो वो भी मैंने डाल दिया है। और अगर दाल बच जाए तो पानी की जगह उसी दाल से आप इसको डाल के थोड़ा-थोड़ा उस दाल को डाल के ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चावल और सब्जी और जो लहसुन अदरक है उसको डाल के ग्राइंड कर लिया। और ये देखिए इस तरीके से ग्राइंड कर लेना है। पानी की ज़रूरत हो तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। ये टोटली डिपेंड करता है कि सब्जी में ग्रेवी कितनी है या कैसे आप डाल रहे हैं, लेकिन जो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए वो इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब इसको एक बोल में हमें निकाल लेना है और इसके बाद इसमें कुछ चीज़ें हम ऐड करेंगे। तो इसके बाद मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। नमक बिल्कुल आप ध्यान से ऐड करें क्योंकि सब्जी में ऑलरेडी नमक होता है। थोड़ा सा अजवाइन डाल लिया है। इसके बाद यहाँ पर हम चाट मसाला ऐड करने वाले हैं। चाट मसाला अगर नहीं है तो आप अमचूर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो डाला है, ऑप्शनल है, अगर चाहें तो डालें या तो नहीं भी डाल सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पत्ता, टमाटर और प्याज को बारीक बारीक काट के मैंने ले लिया है, तो ये भी आप ऐड करिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये डालने के बाद हमें क्या करना है, अब इसमें लगभग चार से पाँच चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे सूजी ऐड किया है, जो सेमोलिना होता है वो ऐड किया है। ये मोटा है या बारीक है इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक्चुअली क्या होता है कि जो चावल है उसको पका हुआ चावल है तो उसको ग्राइंड करेंगे आप तो उसको थोड़ा सा क्रंचीनेस कुछ भी चाहिए, तो इसके लिए आप सूजी ऐड कर सकते हैं या फिर पोहा है उसको भी ग्राइंड करके आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। तो आप इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ ऐड कर सकते हैं। अब कंसिस्टेंसी थोड़ा सा और परफेक्ट करने के लिए हमें क्या करना है, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड किया और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप इसका मैं दो रेसिपी बताने वाली हूँ। वैसे इसका आप इडली भी बना सकते हैं और अगर इडली बनाना है तो ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन मैं जो रेसिपी बनाऊंगी उसके लिए थोड़ा सा पानी और मैं इसमें ऐड करके और इस तरीके का बैटर मैं तैयार करने वाली हूँ। देखिए ये तैयार हो गया बैटर। तो बिल्कुल इस तरीके से हमें बैटर चाहिए। तो डिपेंड करता है आप क्या बनाते हैं, लेकिन मैं जो बता रही हूँ उसके लिए ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी। यहाँ पे मैंने तवा ले लिया है, नॉन स्टिक तवा है, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल को हल्का सा स्प्रेड कर लेना है। कई बार बच्चे खाना बनने के बाद भी बोलते हैं कि मुझे नहीं खाना है, तो आप दाल चावल सब्जी ही बच्चे को खिलाएं, लेकिन ये थोड़ा सा ट्विस्ट करके बच्चों को खिलाइए, वो बहुत खुश हो जाएँगे। ये बहुत टेस्टी होता है, इसके लिए आप leftover rice का इंतज़ार भी नहीं करेंगे। आप जानबूझकर चावल एक्स्ट्रा बनाएँगे और बचा करके इसको बनाएँगे तो बहुत टेस्टी होता है। अब इसको जो हमें बनाना है वो बहुत बड़ा नहीं बनाना है, बहुत बड़ा जो हम चीला बनाते हैं उतना बड़ा नहीं बनाना है, थोड़ा छोटा बनाना है। अब छोटा क्यों बनाना है? क्योंकि हम यहाँ पे जो राइस है वो हमारा कुक्ड राइस है तो वो थोड़ा सॉफ्ट होता है। ज़्यादा बड़ा आप बनाएँगे तो ये टूट जाएगा बीच से, जब आप इसको पलटेंगे तो टूटने का डर होता है। तो इसीलिए हमें इसको ना तो ज़्यादा मोटा बनाना है और नहीं ज़्यादा बड़ा बनाना है। जैसे आप देख रहे हैं इसी तरीके से आप इसको बनाइए। हल्का सा जैसे अगर मोटा लगे तो थोड़ा थोड़ा इसको मैं ऊपर से जैसे स्प्रेड कर रही हूँ, इस तरीके से हल्का हल्का सा स्प्रेड कर दीजिए। अब इसके बाद हमें इसको क्या करना है कि मीडियम फ्लेम पे ही हम दो मिनट के लिए इसको ढक करके छोड़ देंगे। और ढकने से क्या हो जाएगा, ये देखिए ढकने दो मिनट बाद मैंने हटाया और ढक दिया था तो इसमें हल्का सा नीचे एक लेयर आ जाएगा और जलेगा भी नहीं। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल कर देंगे, जैसे अपर साइड में भी हल्का ऑयल स्प्रिंकल कर देंगे, इससे जब हम पलटेंगे तो बहुत आसान रहेगा। और ये देखिए नीचे भी थोड़ा ऑयल डाल दिया था, हल्का हल्का स्पैचुला की हेल्प से हम चेक कर लेंगे कहीं नीचे चिपका तो नहीं है, और ये बिल्कुल नहीं चिपका है। अगर चिपका है तो उसको स्पैचुला के हेल्प से आप क्या करिए, उसको हटा लीजिए। और उसके बाद सावधानी से बिल्कुल आराम से इसको देखिए तवा को हल्का सा मैंने उठा लिया है और इसको आराम से पलट लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको दूसरे वाले को भी पलट लेना है। अब ये दूसरा वाला भी मैं बहुत आराम से ऐसे करके पलट ले रही हूँ और ये बहुत ही मज़ेदार, जितना देखने में अच्छा लग रहा है, बहुत ही यमी बनता है। आप इसको बनाइएगा, ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। और इसको दूसरे साइड भी आप चाहें तो इसको ढक दीजिए एक मिनट के लिए, या फिर दूसरे साइड हल्का सा पलटिए और निकाल लीजिए, क्योंकि हमें कुक तो करना नहीं है एक्स्ट्रा, तो दूसरे साइड आप ढक भी सकते हैं या फिर मीडियम फ्लेम पे ही दो तीन मिनट में ही ये दूसरे साइड से भी अच्छे से कुक हो जाता है। अब सेकंड प्रोसेस में क्या है, अप्पे में कर लिया है, थोड़ा थोड़ा इसमें ऑयल डाल दिया है, हल्का हल्का उसको स्प्रेड कर देना है और जो हमारा बैटर हमने तैयार किया था leftover rice से, उसको आपको इसमें डालना है। ये ध्यान रखने वाली बात क्या है कि जो इसका मोल्ड है उससे एक्स्ट्रा आपको बैटर इसमें नहीं डालना है। तो जितना मोल्ड में आए उतना ही अप्पे बैटर आप इस मोल्ड में डालिए, नहीं तो ये चिपक जाएगा और जो हम परफेक्ट शेप चाहते हैं वो नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से इसको डाल देना है और इसके बाद इसको ढक करके लगभग चार से पाँच मिनट तक आप इसको छोड़ दीजिए और ये देखिए एकदम परफेक्ट।
तो बस इसके अपर साइड पे भी हल्का हल्का सा ऑयल लगा लेंगे ताकि अप्पे को अगर हम पलटें तो वो दूसरे साइड भी चिपके नहीं। तो हल्का हल्का सा ऑयल आप लगा लीजिए और इसके बाद हमें क्या करना है कि दूसरे साइड अप्पे को पलट देना है। तो पहले चेक कर लीजिए अप्पे प्रॉपर कुक हुआ है कि नहीं एक साइड से। तो देखिए मैं एक को चेक करके दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए, है ना, बिल्कुल एकदम परफेक्ट है, एक साइड से अच्छे से कुक हो गया है। तो इसी तरीके से सारे अप्पे को हमें क्या करना है कि पलट देना है और ये दूसरे साइड भी कुक हो जाए। तो देखिए सारे अप्पे पलट लिया मैंने, है ना। अब इसको ढकने के बाद वापस से हमें क्या करना है, तीन से चार मिनट के लिए, जैसे हम अप्पे बनाते हैं वैसे ही तीन से चार मिनट के लिए कुक होने दिया था मैंने। और ये देखिए हमारे अप्पे बन गए। दूसरे साइड पे चेक कर लेती हूँ और ये देखिए वाह, एकदम परफेक्ट मज़ेदार बने हैं और ये टेस्टी भी बहुत होता है। तो आप इसको एक बार तो ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। अब जो देखिए मिडल वाला तीनों है ये बिल्कुल परफेक्ट है, साइड वाला जो है वो अभी एकदम कुक अच्छे से नहीं हुआ है, तो थोड़ा सा क्रिस्पी और अंदर में गुई जो होता है ना वो बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको मैंने निकाल लिया और जो साइड साइड में है उसको मैं क्या करूँगी कि मिडल में डाल दूँगी। तो देखिए तीनों मैंने निकाल लिया। अब ये साइड में है तो इसको मिडिल में डाल दूँगी क्योंकि वहाँ पे हीट बहुत प्रॉपर हीट मिल जाती है, साइड वाले को कम हीट मिलती है। तो इस तरीके से करके आपको सारे अप्पे बना करके निकाल लेने हैं। और ये देखिए हमारे सारे मज़ेदार अप्पे बन के तैयार हैं और ये Leftover rice से बने हैं, ये तो कोई बोल ही नहीं सकता। जो दाल चावल सब्जी आपकी बच गई है और उससे इतनी मज़ेदार और इतनी टेस्टी अप्पे बनेंगे या इतना मज़ेदार चीला बनेगा, ये तो कोई बोल ही नहीं सकता। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसको ज़रूर बनाइएगा।